नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आपके साथ मैं हूं मोनिका सिंह। केंद्र की BJP सरकार ने लोकसभा चुनाव से पहले CAA को पूरे देश में लागू कर दिया है, जिसके बाद पूरे देश में विरोध प्रदर्शनों का सिलसिला एक बार फिर शुरू हो गया है। देश के अलग अलग हिस्सों में जोरदार प्रदर्शन हो रहे हैं। वहीं विपक्ष ने CAA को लेकर केंद्र सरकार पर सवाल दागने शुरू कर दिए हैं। एक रिपोर्ट देखिए।
धन्यवाद कहना चाहते हैं।
अगर वो ईमानदारी से ये करते तो ये पहले दो हज़ार बीस में क्यों नहीं लाए?
पूरे देश की मांग है कि CAA को वापस लिया जाए।
केंद्र सरकार ने अचानक CAA यानी नागरिक संशोधन कानून लागू कर देश में सियासी हलचल पैदा कर दी है।
हिंदू मुसलमान करने के लिए उस संशोधन विधेयक में धर्म का नाम क्यों डालते?
केंद्र में तीसरी पारी की शुरुआत करने की फिराक में बैठी BJP वोटरों को साधने के लिए नए नए दांव चल रही है।
भारत माता की।
लोकसभा चुनाव से पहले BJP वोटरों से कमल का बटन दबवाने के लिए हर मुमकिन कोशिश कर रही है। तीसरे कार्यकाल के लिए तीन सौ सत्तर के मिशन के साथ आगे बढ़ रही BJP हर पैतरा अपना रही है। इसी दिशा में पीएम मोदी ने जम्मू कश्मीर की धरती पर कमल का कनेक्शन बताकर वादियों में बह रही हवा का रुख अपनी ओर मोड़ने की कोशिश की और अब देश में CAA लागू कर BJP ने उस वोट बैंक को साधने की कोशिश की है जो CAA के पक्ष में है।
दस साल देश पे राज करने के बाद ऐन चुनाव के पहले इन लोगों को CAA की बात करनी पड़ रही है। अगर दस साल में कुछ अच्छा काम कर लेते तो शायद आज CAA की जगह अपने कामों पे वोट मांग रहे होते। आज देश के सामने सबसे बड़ी समस्या महंगाई और बेरोजगारी की है। किसी को भी घर चलाना मुश्किल हो रहा है, इतनी ज़्यादा महंगाई हो गई है, कमर तोड़ महंगाई हो रही है। उधर हमारे युवा दर दर की ठोकरें खा रहे हैं रोजगार के लिए, उनके ऊपर डंडे लाठियां बरसाई जा रही हैं। ऐसे में सरकार बेरोजगारी और महंगाई का समाधान ढूंढने की बजाय CAA की बात कर रही है, तो ये बड़े दुख की बात है।
जानकारों के मुताबिक देश में CAA को सही ठहराने वालों की तादाद ज्यादा है, शायद यही वजह है कि चुनाव से ठीक पहले बीजेपी ने CAA का दांव चलकर उन वोटरों को अपनी ओर खींचने की कोशिश की जिनका झुकाव विपक्ष की ओर है। यानी बीजेपी के निशाने पर इस बार वो वोटर हैं जिन्हें कमल की महक पसंद नहीं है। अगर ऐसा कहा जाए तो शायद गलत नहीं होगा, क्योंकि जिस तरह से पीएम मोदी तीन सौ सत्तर के लक्ष्य को आधार बनाकर आगे बढ़ रहे हैं, उसके लिए बीजेपी को उन वोटरों की भागीदारी बेहद जरूरी है जो बीजेपी से रूठे हुए हैं या फिर कुछ वजहों से बीजेपी की धारा से कटे हुए हैं। इसे लेकर विपक्ष ने बीजेपी की घेराबंदी शुरू कर दी है।
जैसे दिल्ली में दंगे कराए गए, फिर उसमें उन्हीं को जेल में डाला गया जो विक्टिम्स थे। तो कोई वोट का मेरे ख्याल में इस मुल्क की सबसे खूबसूरत चीज़ तो जमहूरियत है जिसको ये ख़त्म कर रहे हैं। सबसे खूबसूरत चीज़ हमारा आईन है जिसको ये सबवर्ट कर रहे हैं। नहीं तो आप मज़हब के नाम पे कोई कानून नहीं बना सकते और CAA बिल्कुल मुस्लिम्स को टारगेट करने वाला कानून है। तो मेरी मोतबाना गुजारिश है तमाम लोगों से, खासकर मुसलमानों से, खुदा के लिए इनके जाल में मत फंसिए, अपने वोट का सही इस्तेमाल कर लीजिए और उसके बाद कानूनी तरीके से इस लड़ाई को लड़ने की ज़रूरत है। अभी खुदा ना खास्ता गुस्से में, तेश में आके कोई हरकत नहीं करे।
वहीं बीजेपी विपक्ष के आरोपों को झूठा बताकर CAA की अच्छाइयां गिना रही है। बीजेपी के छोटे से बड़े नेता एक बार फिर देश की जनता को CAA की जानकारी दे रहे हैं।
CAA से किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। CAA किसी की नागरिकता नहीं लेती। CAA नागरिकता देने वाली है भारतवंशियों को।
केंद्र सरकार ने चुनाव से पहले अधिसूचना जारी कर CAA को लागू तो कर दिया है, लेकिन देश के कुछ राज्य इस कानून को मानने से इनकार कर रहे हैं। उन राज्यों में खुले तौर पर CAA को चुनौती दी है। हालांकि CAA कानून का विरोध कर रहे राज्यों ने अलग अलग तरीके से विरोध किया है। दिल्ली की बात करें तो मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का मानना है कि CAA लागू होने से बेरोजगारी बढ़ेगी।
तो दोस्तों, पूरे देश की मांग है कि CAA को वापस लिया जाए। हम किसी हालत में अपने बच्चों की नौकरियां, अपने बच्चों के रोजगार दूसरे देश के लोगों को किसी हालत में नहीं देंगे। और अगर बीजेपी नहीं मानती तो इसको वापस नहीं लेती, बीजेपी के खिलाफ वोट करके आप अपना गुस्सा जाहिर कीजिए।
उधर कांग्रेस लगातार CAA को लेकर बीजेपी पर सवाल उठा रही है। उसका कहना है कि बीजेपी देश की जनता को धर्म के आधार पर बांटने पर तुली है।
CAA क्या है?
चार साल तीन महीने लगाए हैं, ये रूल्स कल रात को घोषित किए गए हैं। ये तो बिल्कुल पोलराइज करने के लिए है ना, सामाजिक ध्रुवीकरण के लिए है, पश्चिम बंगाल और असम के चुनाव को प्रभावित करने के लिए है। अगर वो ईमानदारी से ये करते तो ये पहले दो हज़ार बीस में क्यों नहीं लाए, अभी ला रहे हैं, चुनाव के एक महीने पहले ला रहे हैं। और ये हेडलाइन मैनेजमेंट है, क्योंकि इन सुप्रीम कोर्ट ने कहा है सबसे बड़ा घोटाला इलेक्ट्रल बॉन्ड का है, वो उसको छुपाने के लिए अभी ये CAA रूल की घोषणा की गई है। ये बिल्कुल समाज सामाजिक ध्रुवीकरण की रणनीति है। फायदा उठाने की तो कोशिश करेगी और खास तौर से पश्चिम बंगाल में और असम में इसका फायदा उठाने की कोशिश करेगी।
विपक्ष एक बार फिर CAA को लेकर BJP के खिलाफ एकजुट हो गया है। वो CAA को लागू करने के समय को लेकर सवाल उठा रहा है, तो वहीं कुछ राज्य इसे BJP की वोट की राजनीति बता रहे हैं। News India के लिए संजीव कुमार की रिपोर्ट।
और फिलहाल वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, फौरन हाजिर होने का ही मत जाइएगा। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। देश का कोई भी ऐसा कोना नहीं है जहां CAA को लेकर विरोध प्रदर्शन ना हो रहे हो। CAA को लेकर जो हाल देश की राजधानी दिल्ली में है, कुछ वैसा ही हाल देश के दक्षिणी छोर कर्नाटक और केरल में है। इस बीच जब आप थोड़ी नजर दौड़ाएंगे तो पश्चिम बंगाल में भी CAA को लेकर BJP के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है। ये रिपोर्ट देखिए।
धन्यवाद कहना चाहते हैं।
अगर वो ईमानदारी से ये करते तो ये पहले दो हज़ार बीस में क्यों नहीं लाए?
पूरे देश की मांग है कि CAA को वापस लिया जाए।
पूरब से लेकर पश्चिम तक, उत्तर से लेकर दक्षिण तक CAA को लेकर हंगामा मचा हुआ है। एक तरफ पूर्व उत्तर राज्यों में CAA को लेकर प्रदर्शन हो रहे हैं, तो वहीं दक्षिण भारत से भी कुछ ऐसी तस्वीरें सामने आ रही हैं। तो उधर ऑल असम स्टूडेंट यूनियन यानी कि ए ए एस यू ने इस मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है। आसू ने CAA के नियमों को चुनौती देते हुए सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर कर कानून पर रोक लगाने की मांग की है। ये वही संगठन है जिसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के असम दौरे से पहले विरोध में बाइक रैली निकाली थी। ए ए एस यू और तीस गैर राजनीतिक संगठन जैसे गुवाहाटी, कामरूप, बारपेटा और लखीमपुर, नलबाड़ी समेत राज्य के अलग अलग हिस्सों में अधिनियम की कॉपी जलाई और विरोध रैलियां निकाली। इस दौरान कांग्रेस नेता और असम विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवव्रत सेकिया ने CAA की अधिसूचना को दुर्भाग्यपूर्ण करार दिया।
CAA क्या है, किसको नागरिकता देना है, ये वो उसके लिए कानून लाए हैं, जबकि जरूरत ही नहीं थी। आज भी केंद्र सरकार अपने विवेक से और किसी के उस पे मांगने पर वो नागरिकता दे सकते हैं, तो CAA की जरूरत क्या थी? बात यह है कि इनको हिंदू मुसलमान के अलावा तो कोई इनके पास मुद्दा ही नहीं है। गरीबी बढ़ती जा रही है, बेरोजगारी बढ़ती जा रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है, मजदूर परेशान है, किसान परेशान है, छोटा मध्यम व्यापारी परेशान है, और इनको हिंदू मुसलमान में लगे हुए हैं।
केरल और बंगाल में भी CAA के लागू होने की उम्मीद कम दिखाई दे रही है। दोनों ही राज्यों की सरकारों ने इसे लागू करने से इनकार कर दिया है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का कहना है, अगर CAA के नियमों के जरिए लोगों को उनके अधिकारों से वंचित किया गया तो वो इसके खिलाफ लड़ेंगे। तो वहीं केरल के सीएम विजयन ने CAA को सांप्रदायिक रूप से बांटने वाला कानून बताया। दक्षिण भारत में बाकी कसर कर्नाटक में भी नाराजगी जता करके साफ कर दी है।
ನಾವು ಇದು ಚುನಾವಣೆಗೋಸ್ಕರ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು. ಇಷ್ಟು ದಿನ ಗಂಟೆ ಹಾಕಿದ್ರು, ಸುಮ್ಮನೆ ಇದ್ರು. ಚುನಾವಣೆ ಬಂದಾಗಲೇ ಯಾಕೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ? ಹಾ ಸಿ ಧರ್ಮದ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಪೌರತ್ವ ಕೊಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇದೆಯಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಗೆ ವಿರೋಧ ಇದೆ. ಪೌರತ್ವ ಧರ್ಮದ ಆಧಾರದ ಮೇಲೆ ಪೌರತ್ವ ನೀಡ್ತಕ್ಕಂಥದ್ದು ಇದೆಯಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ವಿರೋಧ ಇದೆ.
CAA का सबसे ज्यादा विरोध भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में देखने को मिल रहा है। इन राज्यों में स्थानीय संगठनों ने CAA को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। संगठन का कहना यह है कि वो इस कानून के खिलाफ शांतिपूर्ण, अहिंसक और लोकतांत्रिक आंदोलन जारी रखेंगे। CAA के नोटिफिकेशन से पहले भी यहां इस कानून को लेकर के विरोध जताया हुआ।
CAA का सबसे ज्यादा विरोध भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में देखने को मिल रहा है। दो हज़ार उन्नीस में भी CAA के विरोध की पहली आवाज यहीं से उठी थी। एक छोटा सा ब्रेक यहां पर ले रहे हैं, चर्चा हमारी लगातार जारी, फौरन हाजिर हो रहे हैं। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका। CAA का सबसे ज्यादा विरोध भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में देखने को मिल रहा है। दो हज़ार उन्नीस में भी CAA के विरोध की पहली आवाज यहीं से उठी थी। इस बार भी कुछ ऐसा ही नजारा है। पूर्वोत्तर में रहने वाले नागरिकों को डर है कि देश में CAA का असर अगर किसी पर पड़ेगा तो भारत के पूर्वोत्तर राज्य ही हैं। हालांकि इन राज्यों को संविधान की छठी अनुसूची से विशेष अधिकार प्राप्त है, जिसकी बदौलत चार राज्यों में CAA लागू नहीं हो सकता है। लेकिन सवाल उन राज्यों का है जिनके पास ये विशेष अधिकार नहीं है। हमारी खास रिपोर्ट देखिए।
धन्यवाद कहना चाहते हैं।
अगर वो ईमानदारी से ये करते तो ये पहले दो हज़ार बीस में क्यों नहीं लाए?
पूरे देश की मांग है कि CAA को वापस लिया जाए।
केंद्र सरकार CAA के जरिए बांग्लादेश, पाकिस्तान और अफगानिस्तान से आए हुए प्रताड़ित गैर मुस्लिम प्रवासियों को भारत की नागरिकता देगी। इनमें हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई हैं। यानी भारत जिन लोगों को भारत का नागरिक बनाने के लिए CAA कानून लेकर आई है, केंद्र ने पूरे देश में CAA लागू करने की घोषणा तो जारी कर दी है, लेकिन देश में कुछ ऐसे राज्य भी हैं जहां चाहकर भी सरकार CAA कानून को लागू नहीं कर सकती। दरअसल उन राज्यों को संविधान से विशेष अधिकार मिला है, जिसकी वजह से सरकार कोई भी कानून बिना उसकी मर्जी के लागू नहीं कर सकती है। और इसकी असली वजह है संविधान की छठी अनुसूची, जो पूर्वोत्तर राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों को विशेष अधिकार देती है। असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा को देश के बाकी राज्यों की यात्रा करने से पहले I L P यानी इनर लाइन परमिट की जरूरत पड़ती है। अगर आसान शब्दों में कहें तो असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा के नागरिकों को बिना वीजा के देश के बाकी राज्यों की यात्रा करने की इजाजत नहीं है। छठी अनुसूची में संविधान के अनुच्छेद दो सौ चवालीस दो और अनुच्छेद दो सौ पिछहत्तर एक है। दोनों अनुच्छेदों के तहत खास प्रावधान है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम के जनजातीय इलाकों के प्रशासन की विशेष व्यवस्था है। पूर्वोत्तर राज्य असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा पर लागू है। असम के दीमा हसाओ, कार्बी आंगलोंग, बोडोलैंड क्षेत्रीय परिषद, मेघालय के खासी पहाड़ी, जयंतिया पहाड़ी, गारो पहाड़ी, मिजोरम चकमा, लाई, मारा, त्रिपुरा के पूरा जनजातीय इलाकों में छठी अनुसूची लागू होती है। इस अनुसूची के तहत जनजातीय क्षेत्र में स्वायत्त जिले बनाने का प्रावधान किया गया है। राज्य के अंदर इन जिलों को विधायी, न्यायिक और प्रशासनिक स्वायत्तता दी जाती है। अनुसूची में राज्यपाल को स्वायत्त जिलों का गठन करने और पुनर्गठित करने का अधिकार दिया गया है। News India के लिए संजीव कुमार की रिपोर्ट।
तो CAA पर भले ही संग्राम छिड़ा हुआ हो, लेकिन CAA अब लागू हो चुका है। इसी के साथ ही इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। लगातार खबरों के लिए आप देखते रहिए News India. नमस्कार।